Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
जब लता दीदी भी थी तो आप दोनों की जोड़ी सबसे ज्यादा जमी पर्दे के पीछे से आने वाली उस आवाज के तौर पर। 230 गाने गाए हैं udit narayan और lata mangeshkar ने साथ मिलकर। और इनमें जो फिल्में हैं वो एक एक फिल्म जो कि एक बार नाम ले लिया जाए तो उसके गीत होठों पर आ जाते हैं। दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे, डर, दिल तो पागल है, वीर ज़ारा, सारी दुश्मन। और इनमें कुछ फिल्में शायद जो कम सुनी हुई फिल्में रही, लेकिन वो गाना सुनेंगे तो आप समझ जाएंगे कि ये गीत कौन सा है। तो आमतौर पर उदित जी आपसे बात होती है तो आपके बारे में ही होती है, लेकिन आज उस सह कलाकार की, उस, अ, आइडल की बात होगी। वो पहला मौका कब था जब udit narayan ने lata mangeshkar को जाना?
मैं विलेज में था, गांव में था, एंड that time मेरी उम्र होगी पाँच छः साल की। तो बैलगाड़ी पे बराती जा रही थी, तो उस वक्त लाउड स्पीकर में गाना होता था। तो गाना चल रहा था, नगरी नगरी द्वारे द्वारे ढूंढू रे सावरिया, और उसके बाद जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। और एक भोजपुरी पिक्चर का भी गाना बज रहा था कि मचलती हुई हवा में छमछम गंगा की लहरें। तो मैं उस बैलगाड़ी के पीछे पीछे दौड़ता चला गया, सुनता रहा, बहुत दूर चला गया। तो देखा कि कोई आसपास में है नहीं, तो मैं डर गया जरा, क्योंकि बच्चा था। तो आप सोचिए कि लता जी की आवाज, वो आवाज जो खींचता हुआ कई माइल तक मैं उनकी आवाज को सुनता हुआ चला गया। और उस वक्त से ही मेरे दिमाग में, जहन में सिर्फ लता जी की आवाज घूमती रही, गूंजती रही। और क्या पता था कि ईश्वर की ऐसी कृपा होगी कि मैं जिस आवाज को आज सुन रहा हूं, कभी मैं रूबरू उनसे मेरी मुलाकात होगी।
तो वो पहला मौका कौन सा था? पहला
पहला मौका था, अ, दो, दो या चार लाइन मैंने, मैंने गाया था पहले। पहली बार मैंने लता जी के साथ दो या चार लाइन मुझे गाने का अवसर मिला था। पंचम जी का म्यूजिक था। जीवन के दिन छोटे सही, हम भी बड़े दिल वाले, कल की हमें फुर्सत कहाँ, सोचें जो हम मत वाले।
ये चार लाइन मुझे पहली बार गाने का मौका मिला था, लेकिन रूबरू मिलने का मौका और डुएट गाने का मौका मिला था मुझे यश चोपड़ा साहब की फिल्म डर और महेश भट्ट साहब की फिल्म सातवां आसमान।
अच्छा, जब साथ में रिकॉर्डिंग हुई दोनों की, ये, ये दोनों वो
जी, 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 साथ में रिकॉर्डिंग हुई और, अ, यश जी ने कहा कि आज लता जी आपके साथ गा रहे हैं, तो मुझे जितनी खुशी हो रही थी अंदर से उतना ही <laughs> नर्वस हो गया था।
खुशी थी कि दिल धड़क भी रहा था,
मैं सोचा लता जी मेरे सामने आएँगी तो मैं क्या गाऊँगा, लेकिन आप यकीन नहीं करेंगे, लता जी आई और मैंने पैर छुआ, आशीर्वाद लिया उनका।
अच्छा, गाना भी कहीं वो तो नहीं था तू मेरे सामने, यही गाना था?
जी, ये था। और मैं बोला दीदी मैं बचपन से आपका फैन हूं, जब से होश संभाला है, लेकिन मुझे क्या पता था कि मैं आपसे कभी मिल पाऊंगा या मेरा सपना साकार हो जाएगा कि आपको देख पाऊंगा। ईश्वर की ऐसी कृपा हुई, देखना तो देख तो लिया ही, लेकिन साथ में गाने का भी मौका भी मिला मुझे।